बच्चो, आज मैं आपके सामने विद्धुधार और परिपत के दो क्रिया कलाप करने वाली हूँ इस क्रिया कलाप को करने के लिए मैंने इस बोड़ पर तीन प्रतिरोध लिये हैं अब देख सकते हैं बच्चो, प्रतिरोध AB जिसका नाम मैंने रखा R1 प्रतिरोद CD जिसका नाम रखा है मैंने R2 और प्रतिरोद EF जिसका नाम मैंने रखा है R3 अब बच्चों इन तीनों प्रतिरोधों को मैं आपके सामने जोडने वाली हो इन प्रतिरोधों को हम दो तरीके से जोड सकते हैं सबसे पहले तो इस प्रतिरोद को मैं लगातार एक के बाद एक जोड़ूंगी लगातार एक के बाद कैसे जोड़ेंगे हम हम प्रतिरोद R1 के अंतिम सीरे को दूसरे प्रतिरोद R2 के पहले सीरे से जोड़ेंगे और वैसे ही दूसरे प्रतिरोद R2 के अंतिम सीरे को तीसरे प्रतिरोध आर्थी के पहले सीरे से जोड़ेंगे इस प्रकार जब हम प्रतिरोधों को लगातार एक के बाद एक जोड़ते हैं बच्चों तो इस क्रम को हम कहते हैं श्रेणी क्रम संयोजन तो आओ बच्चों इनके आपके सामने मैं इन तीनों प्रतिरोधों को जोड़ती इसके लिए मैंने यहाँ पर आपके सामने लिया एक बैटरी और आप देख सकते हैं बच्चों हमारे पास एक अमीटर है और एक वोल्ट मीटर है और आप देख सकते हैं बच्चों हमारे पास इस अमीटर और वोल्ट मीटर तथा बाकी प्रतिरोधों को जोडने के लिए हमारे पास है अब जानते हो बच्चों एमिटर को कौन से क्रम में जोड़ा जाता है एमिटर को हमेशा परिपत के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और वोल्टमीटर को वोल्टमीटर को परिपत के साथ समानतर क्रम में जोड़ा जाता है तो मैं यहां पर एमिटर को श्रेणी क्रम में जोडने वाली हूँ और वोल्ट मिटर को समानतर क्रम में और जो परिपत त्यार होगा उसमें हम इस बैटरी की सहायता से जिसका नाम मैंने E1 रखा है यहाँ पर मैं धारा प्रवाहित करूँगी और देखेंगे कि इस श्रेणी क्रम से योजन मे में तोल्य प्रति रोध क्या ग्यात हो रहा है तो इन तीनों प्रति रोधों को सबसे पहले हूं श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं जैसा कि मैंने बताया था बच्चों आपको ये पहले वाले सीरा है, इसको हम खाली छोड़ देते हैं, ठीक है, R1 के दो सीरे, A और B, पहले सीरे को हम खाली छोड़ देते हैं, इसका जो अंतिम सीरा है, उसको हम R2 के प्रथम सीरे से जोड़ने वाले हैं, ये हमारे पास क्लिप है बेटा, इसको हम क्रोकोडाइल क्लिप क दोनों अब इसी प्रकार मैं दूसरा प्रतिरोध R2 उसके D छोर को D सिरे को मतलब अंतिम सिरे को मैं R3 के प्रथम सिरे से जोडती हूं इस क्लिप की साहता से अब देख सकते हैं बच्चों ये तीनों प्रतिरोध लगातार एक के बाद एक श्रेणी क्रम में जोड़ चुके है अब हमारे पास ये वोल्ट मीटर है इस वोल्ट मीटर को इन दो तारों की साहता से मैं इन प्रतिरोध के साथ समानतर क्रम में जोडती हूं इसके लिए मैं इस प्रतिरोध R1 के A सीरे में एक सीरा जोडती हूं और इस R3 तार के R3 प्रतिरोध के F सीरे में वोल्ट मीटर का इस प्रकार ये वोल्ट मिटर इन श्रेणी क्रम में जुड़े हुए प्रतिरोधों के साथ समांतर क्रम में जुड़ गया है। अब हम अमिटर जोडेंगे। अमिटर हमेशा बच्चों परिपत में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो यहां अमिटर से आने वाली धन स सीरे से जो तार है उसको मैं इस F सीरे से जोड़ देती हूं और इस अमीटर का एक सीरा मैंने खाली रखा है ताकि मैं इसे बैटरी से जोड़ू और इसमें धारा को प्रवाहित कर सको अब यह हमारे पास battery E1 है अब इसे भी मुझे परिपत में जोड़ना है जिससे कि इस परिपत में धारा प्रवाहित हो सके हमारे पास एक और तार है जिसमें से मैं battery के धन सीरे को इस प्रतिरोध R1 के A सीरे से जोड़ देती हूं इस प्रकार हमारा परिपत पूर्ण हुआ, अब इसमें धारा को प्रवाहित करना है, अब इस धारा को मैं इस बैटरी की साहिता से प्रवाहित करती हूँ, उसके लिए मैंने इस एमिटर के रिंट सीरे को खाली छोड़ा था, अब मैं इसको बैटरी के रिंट सीरे से जोड़ मreck कि देखो बच्चो हम देख सकते हैं किस अमिट्र में और वॉल्टमीट्र में दोनों में हमको मान प्राप्त हो रहे हैं अ मिट्र मैं हमको एक एंपेर का मान प्राप्त हुआ है और वॉल्टमीटर में हमको 0.5 वोल्ट का मान प्राप्त हुआ है अब हमको आर ग्याद करना है तो हम वी को आई से भाग देंगे यदि मैं 0.5 को एक से भाग देती हूं तो इस परिपत का जिसे मैंने प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ा है उस परिपत का तुल्य प्रतिरोध मुझे 0.5 ओम जोड़ के इस परिपत का तुल्य प्रतिरोध ग्याद कर लिया अब हम इसको दूसरे तरी किसे जोड़ते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था हम इसको दो तरी किसे जोड़ सकते हैं पहले हमने इसे कैसे जोड़ा था लगातार एक के बाद एक पहले वाले प्रतिरो होते हैं जब हम सारे प्रतिरोधों के प्रतम सीरे को एक साथ जोड़ते हैं और अंतिम सीरे को एक साथ जोड़ते हैं तो जो क्रम तयार होती है उस क्रम को हम समानतर क्रम कहते हैं तो बच्चों हम इस प्रतिरोध को अब समानतर क्रम में जोड़के देखते हैं इसके लिए मैं इस R1 से निकले वाले तार को देख सकते हैं, A सीरे के तार को मैं C के साथ जोड रही हूं, R2 के और R2 के इस C सीरे को मैं R3 के E सीरे के साथ इस तार की सहता से जोड रही हूं. अब आप देख सकते हैं बच्चों, इन तीनों प्रतिरोधों के प्रतम सीरे A, C और E एक साथ जोड चुके हैं, अब इनके दूसरे सीरे बाकी हैं अंतिम सीरे, तो इनको भी मैं तार की साथ से जोड सकती हूं, यहाँ आप देख रहो, R1 का B सीरा, इसे मैं R2 के D सीरे के साथ जोड देती हूं, और R3 का F सीरा, इसे भी मैं R2 के D सीरे के साथ जोड देती हूं, तो आप देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर B, D और F तार की साहता से एक साथ जोड चुके हैं, इनके प्रतम सीरे एक साथ जोड हैं, और इनके अंतिम सीरे एक साथ जोड हैं, यहाँ प राप्त हो रहा है अब इस common point में ही मैं volt meter को समांतर क्रम में जोड़ देती हूं इस volt meter से भी इस निकली धन सीरे की तार को मैं C के साथ जोड़ देती हूं और इसके रिंट सीरे से निकली तार को मैं D के साथ जोड़ देती हूं इस प्रकार इन प्रतिरोधों के साथ ये volt meter समांतर क्रम में तार की साहता से जोड़ चुकी हूं अब meter जोड़ती हूं अब meter के इस धन सीरे को भी मैं उसी common point अंतिम सीरे के मतलब D के साथ जोड़ देती हूं इस meter का रिंट सीरा बच्चो मैंने खाली रखा है और इसको मैं battery के रिंट सीरे के साथ जोड़ूंगी ताकि इस परिपत में धारा को प्रवाहित कर सकूं तो इस से हम खाली छोड़ देते हैं अब इस battery के even battery जिसे मैंने धारा प्रवाहित करने के लिए लगाया है इसके धन सीरे को भी मैं इस प्रथम सीरे के common point C के साथ जोड़ देती हूं और यह परिपत हमारा पूर्ण हो चुका है हमने यह वोल्ट मिटर को समांतर क्रम में जोड़ द में धारा को प्रवाहित करूंगी और धारा को प्रवाहित करते ही अमीटर कमान और वोल्ट मिटर कमान दोनों हम नोट करेंगे तो बच्चों इसको जोड़ते हैं मैनने इसको रेंट जीरे के साथ जोड़ दिया, अब देख सकते हैं बच्चो, अमेटर में भी मान मिल रहे है हमको और Raphael में भी मान प्राप्त हो रहा हैं, अमीटर का मान हमें कितना प्राप्त हुआ अमीटर का मान हमें एक एंपियर प्राप्त हुआ और आप देख सकते हैं बच्चो वोल्ट मीटर में कितना मान प्राप्त हो रहा है वोल्ट मीटर का मान तो बच्चो घट गया है कितना प्राप्त हो रहा है हमको 0.25 वोल्ट अब मै इस क्रम के तुल्य प्रतिरोद को निकालना चाहूं तो मुझे वी को आई से भाग देना पड़ेगा जैसा कि ओम का नियम कहता है तो मैं 0.25 को यदी एक एम्पीर से भाग देती हूं तो इस परिपत का तुल्य प्रतिरोद मुझे ग्याद होता है 0.25 ओम यह क्या बच्चो हमने देखा कि जब हम श्रेणी क्रम में जोड रहे थे तो तुल्य प्रतिरोद 0.5 ओम प्राप्त हुआ था जैसा हमने नोट किया था और जब हमने समानतर क्रम में जोड़ा तो प्रतिरोद तुल्य प्रतिरोद हमको 0.25 ओम प्राप्त हो रहा है इसका मतलब हम कह सकते हैं कि यदि हम श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों को जोड़ते जाते हैं तो प्रतिरोध कमान बढ़ जाता है और यदि हम समानतर क्रम में जोड़ते हैं तो प्रतिरोध कमान घट जाता है